MOVIE की शुरुआत में एक डिस्को का सीन दिखाया जाता है, जहां बहुत सारे लोग डांस कर रहे होते हैं। तभी ब्लड की बारिश होती है और फिर हमें पता चलता है कि जो लोग वहां डांस कर रहे होते हैं सब वैम्पायर रहते हैं और उनमें एक आदमी भी रहता है जिसे जब ये पता चलता है तो वो वहां से चिल्लाते हुए भागना स्टार्ट करता है। तभी वहां सारे वैम्पायर उसके पीछे आते हैं और मारते हैं, पर तभी हीरो की एंट्री होती है जिसे वो लोग डे वॉकर या Blade के नाम से बुलाते हैं और तभी वहां से सब इधर उधर भागना स्टार्ट करते हैं। पर जो वैम्पायर Blade को मारने की ओर बढ़ता है वो उसे अपने चांदी की गोली और दूसरे वेपन से मारता है और वो सब एक गोली लगने पे वैसे ही जल जाते हैं और ये देख लोग Blade से दूर रहते हैं। तभी कुछ बॉडीगार्ड आते हैं और Blade उन सबको मारता है और जो उन सब बॉडीगार्ड को लेके आया था उसे एक दीवार से टांग देता है। उसका नाम Quinn रहता है। उसे कहता है मैं तुम्हें मार के थक गया हूँ और इस बार मैं फायर से ट्राई करना चाहता हूँ और ये कह के कि frost को मेरा सलाम कहना और उसे आग लगा देता है। तभी जो आदमी था वो एक कोने में छुपा हुआ होता है। वो तभी Blade उसे चेक करता है कि वो वैम्पायर है कि नहीं। वैसे ही पुलिस आती है पर जब तक Blade वहां से निकल चुका होता है। उसके बाद हॉस्पिटल का सीन दिखाया जाता है जहां कुछ लोग Quinn को लेके आते हैं। वो पूरी तरह जला हुआ होता है। तभी जब वो डॉक्टर अपने एक साथी डॉक्टर karen जिसे वो लाइक भी करता है, वो दोनों मिलकर Quinn की जब जांच कर रहे होते हैं तभी Quinn उठकर उस डॉक्टर को काट लेता है और जब karen को काटने आता है तो वो बाहर भागती है, पर Quinn जब तक उसे बाइट कर चुका होता है तभी वहाँ Blade फिर से आता है और उसे एक पंच मार के कहता है मैं यहाँ हूँ पुराना काम निपटाने के लिए। और जब वो Blade को मारने आता है तभी Blade उसका एक हाथ काट देता है। तभी वहाँ पुलिस आ जाती है और गन चलाने लगती है और गोली जब Blade पे चलती है तो वो कहता है कि तुम लोग क्या पागल हो, और इस चीज का फायदा उठा के Quinn वहां से भागकर बिल्डिंग से कूद जाता है और वहां से भाग जाता है। तभी Blade की नजर जब डॉक्टर karen पे पड़ती है तो उसे अपनी माँ की याद आती है, उसे भी वैम्पायर ने काटा था और फिर वो डॉक्टर karen को उठाकर ले जाता है उसे बचाने के लिए और अपने गाड़ी से लेकर जाता है अपने सेफ प्लेस पे, जहां हमें whistler नाम का आदमी देखने को मिलता है जो karen का ट्रीटमेंट करता है। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और वैम्पायर जाति के जो प्योर ब्लड वाले वैम्पायर रहते हैं, जो वैम्पायर बॉर्न ही हुए होते हैं, उनकी मीटिंग होते हुए दिखाया जाता है, जहां वो लोग frost नाम के आदमी को बुलाते हैं और उसे खरी खोटी सुनाते हैं और जब frost उन्हें चैलेंज करता है वो सही कर रहा है, तब जो उस मीटिंग में लीडर रहता है ड्रैगनिटी, वो कहता है तुम होते कौन हो हमें ये कहने वाले, हम प्योर ब्लड वैम्पायर हैं और तुम टर्न किए गए हो। तब frost कहता है ये दुनिया वैम्पायर के लिए है, ह्यूमन के लिए नहीं। पर जब ड्रैगनिटी उसके बात पे ध्यान नहीं देता है तब frost कहता है एक दिन तुम लोग अपने आप को विलुप्त होते हुए पाओगे और वहां से चला जाता है। उसके बाद Blade अपने एक दोस्त के पास सेरम के लिए कुछ मेडिसिन लेते हुए दिखाया जाता है और उसे गले मिलकर वहां से चला जाता है। उसके बाद karen को होश आते हुए दिखाया जाता है, जहां वो कुछ आवाज सुनकर जब आगे बढ़ती है तो देखती है कि Blade को whistler इंजेक्शन दे रहा है। ये वही सीरम रहता है जो Blade को वैम्पायर बनने से रोकती है। और जब Blade की नजर karen पे पड़ती है तो वो वहां से भागने का सोचती है, तभी whistler और Blade उसे रोक लेते हैं और तभी karen उसे सवाल करती है क्या मैं कैद में हूँ? तब वो कहता है ये तुम्हारी सोच पे डिपेंड करता है और उसे वैम्पायर के बारे में बताता है और ये भी कहता है कि तुम इस वैम्पायर लड़ाई के बीच में आ गई हो और इसके शिकार बन गई हो और तुम्हें इन लोगों ने देख लिया है तो आज नहीं तो कल वो तुम्हें मार डालेंगे। और उसे गार्लिक से बना एक लिक्विड देता है और कहता है जरूरत पड़ने पे यूज करना, और तभी वो Blade के साथ निकल पड़ती है। उसके बाद ड्रैगनिटी को frost के पास आते हुए दिखाया जाता है, जहां वो frost से कहता है आने के लिए मना है और तुम अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, ये डेड लैंग्वेज है, इसे कोई ट्रांसलेट नहीं कर सकता है। और जब frost उसे इग्नोर कर रहा होता है तभी वो उसे बुलाता है और एक थप्पड़ मारकर वहां से चला जाता है। उसके बाद Blade को karen के साथ उसके प्लेस पे पहुंचकर उसे छोड़ते हुए दिखाया जाता है और कहता है karen से कि वो अपना ध्यान रखे क्योंकि वो चारों तरफ है। तभी karen कहती है अभी दिन है, पर Blade अपनी गाड़ी से वहां से चला जाता है। उसके बाद वो लिफ्ट से ऊपर जा रही होती है और जब अपने फ्लैट में इंटर होती है तो वहां एक पुलिस वाला पहले से ही रहता है। वो karen से पहले कंफर्म करता है कि वही karen है। उसके बाद जब उसे गोली मारने जाता है तो karen उसे वो गार्लिक वाला लिक्विड डालती है वैम्पायर समझकर, पर वो वैम्पायर नहीं होने के कारण उसे कुछ नहीं होता है। तभी वो जब उसका मजाक उड़ाता है तभी Blade आता है और उसे मारता है क्योंकि वो frost के लिए काम कर रहा होता है। तभी karen कहती है तुमने मुझे एक चारे की तरह यूज किया है। उसके बाद Blade उसे उसके गाड़ी के पास ले जाता है, जहां Blade को उसके गाड़ी में ब्लड रखा मिलता है जिसे वो सप्लाई करता है। तभी Blade जब उसे पूछता है उसके सप्लाई के बारे में कि वो कहाँ करने वाला है, तभी वो karen की वजह से भाग निकलता है। तब Blade कहता है, अगर इस दुनिया में रहना है तो गन चलाना सीख लो। उसके बाद Blade को karen के साथ अपने गाड़ी में उस पुलिस वाले के लिए इंतजार करते हुए दिखाया जाता है। तभी वो पुलिस वाला आता है, अपने गाड़ी लेके ब्लड सप्लाई करने के लिए निकल जाता है और Blade भी उसका पीछा करता है और वो लोग एक क्लब में पहुंचते हैं जहां वैम्पायर वाला साइन बना है। ये सब Blade karen को बता रहा होता है और उसे एक गन दे के अपने साथ क्लब में लेके जा रहा होता है। तभी एक गार्ड उसे रोकता है तो वो उसे मारता है और अंदर चला जाता है। तभी वो देखता है वो पुलिस वाला ब्लड डिलीवरी करके आ रहा है। तभी उसे पकड़ कर मारता है और उससे पता करता है कहाँ उसने वो डिलीवर किया है। तब वो उसे बताता है कि वो रेफ्रिजरेटर का डोर खोलकर अंदर जाने के लिए रास्ते के बारे में बताता है। तभी Blade उसे छोड़ देता है ये कह के कि मेरा मैसेज frost को दे देना। उसके बाद वो उस डोर के अंदर जाता है karen के साथ और एक लिफ्ट के हेल्प से नीचे जाता है जहां उन्हें सर्वर रूम मिलता है। उसके बाद सीन शिफ्ट होकर एक पार्टी का सीन दिखाया जाता है जहां बहुत सारे वैम्पायर पार्टी कर रहे होते हैं और तभी frost को अपने रूम में उसी लैंग्वेज को ट्रांसलेट करते हुए दिखाया जाता है। और जब वो बाहर आता है तो उससे वो पुलिस वाला वहां मिलता है, उसे सारे इंसिडेंट के बारे में बताता है और उससे माफी मांगता है, पर frost उसे मार देता है और Quinn से कहता है उसे Blade जिंदा चाहिए। उसके बाद Blade और karen को फिर से दिखाया जाता है। उन्हें एक बर्ड नाम का वैम्पायर मिलता है जो वैम्पायर के रिकॉर्ड्स रखने का काम करता है। तभी Blade उसे टॉर्चर कर सारे डिटेल लेता है जहां उसे पता चलता है कि frost वैम्पायर गॉड यानी प्योर ब्लड बनने के रास्ते ढूंढ रहा है जिससे कि वो दिन में भी बाहर निकल सकेगा। और तभी एक डोर को उड़ा के अंदर आता है जहां उसे वैम्पायर के एक पुराने बुक के बहुत सारे पेपर मिलते हैं जिसमें वैम्पायर की हिस्ट्री होती है। तभी Blade को एक आवाज सुनाई देती है और उसका वो पीछा करता है तो एक बच्ची मिलती है। तभी Blade उसकी मदद करने की कोशिश करता है। तभी वहाँ Quinn अपने आदमियों के साथ आता है और Blade से लड़ने लगता है, पर Blade को लास्ट में पकड़ लेता है। और तभी जब Quinn Blade को अपने हाथ दिखाकर उसे बता रहा होता है कि जो हाथ उसने काटा है वो उसने फिर से उगा लिया है। तभी वहाँ एक धमाका होता है और whistler को वहाँ दिखाया जाता है एक गन के साथ और तभी दोनों तरफ से फायरिंग होती है और इसका फायदा उठाते हुए Blade karen के साथ वहां से निकल जाता है whistler को लेके और पहुंचता है एक मेट्रो टनल में जहां whistler अपने रास्ते से निकल जाता है और Blade Quinn से फाइट करता है, पर Blade उसके फिर से एक हाथ काट देता है। तभी वो भाग जाता है वहां से और जब देखता है कि और भी लोग आ रहे हैं तभी वो karen को पकड़ कर उस ट्रेन को पकड़ लेता है और उस ट्रेन पे चढ़ जाता है। और जब वो अंदर जाते हैं पर Blade का हाथ डिसलोकेट हो जाता है। तभी karen उसे सीधा करती है। उसके बाद Blade एक सीरम निकाल कर अपने आप को इंजेक्ट करता है। तभी karen Blade से पूछती है, क्या तुम भी उन लोगों की तरह हो? तब Blade कहता है, नहीं, मैं कुछ और हूँ। उसके बाद whistler और karen में बात होते हुए दिखाया जाता है, जहाँ वो उसे बताता है कि कैसे Blade से वो मिला और Blade वैम्पायर कैसे बना। तब हमें भी पता चलता है कि जब Blade की मॉम प्रेग्नेंट थी तब किसी ने उसे बाइट कर लिया, तभी Blade का जन्म हुआ पर उसकी मां नहीं बच पाई। उसके बाद karen Blade के पास जाती है और कहती है, मुझे whistler ने सब बता दिया है। तब Blade कहता है, तुम्हें कुछ नहीं पता है। तब karen कहती है, पुरानी बातें भूल जाओ। तब Blade कहता है, मैं ये बात नहीं भूलना चाहता हूँ। उसके बाद frost को दिखाया जाता है, जहाँ वो Quinn से बात कर रहा होता है कि उसे Blade जिंदा चाहिए वो गॉड ऑफ वैम्पायर बनने के लिए, और ये भी कहता है Quinn से कि उसे उसकी जरूरत है। उसके बाद सीन शिफ्ट होकर दिखाया जाता है जहां frost अपनी गर्लफ्रेंड मर्क्यूरी के साथ एक पोशन लगा रहा होता है कि वो सनलाइट से बच सके, और फिर ड्रैगनिटी को उसके साथ ही पकड़ कर लाते हैं, जहां वो उसे खड़ा कर देता है और कहता है, कैसा फील हो रहा है, मैं बहुत इमोशनल आदमी हूँ। तब ड्रैगनिटी कहता है, तुम्हें जो करना है कर लो, पर इसे कुछ नहीं बदलेगा, तुम इम्प्योर थे और इम्प्योर रहोगे। तभी frost उसके दो दांत जो ब्लड सक करने वाले रहते हैं उसे निकाल लेता है और तभी सनलाइट आती है और वो जलकर ब्लास्ट हो जाता है। उसके बाद frost को वही मीटिंग में दिखाया जाता है जहां वो लोग पूछ रहे होते हैं ड्रैगनिटी के साथ तुमने क्या किया। तब frost वो दो दांत निकाल कर वहां फेंकता है और कहता है, अब मुझे बारह आदमी चाहिए। उसके बाद Blade को whistler के साथ उसी प्रोसेस के बारे में बात करते हुए दिखाया जाता है, जहां उसे एक हार्ड ड्राइव देता है जिसमें कि पूरा डिटेल होता है इसके बारे में। तभी karen को वहां कुछ मेडिकल सामान लाता देख पूछता है तो karen बताती है कि वो उसके लिए क्योर ढूंढने की कोशिश कर रही है। दूसरी ओर karen को अपने पुराने बाइट्स देखते हुए दिखाया जाता है। इतने में ही whistler वहां आता है और वो बाइट देखने के बाद कहता है, तुम्हारे पास एक या दो दिन ही है शायद वैम्पायर टर्न होने में, और कहता है कि अगर ज्यादा प्यास लगने लगे तब अपने आप को गोली मार लेना, वैम्पायर बनने से तो अच्छा है। उसके बाद Blade और frost को एक पार्क में बात करते हुए दिखाया जाता है, जहां frost Blade को अपने तरफ करने के लिए ऑफर देता है पर Blade मना करता है, और जब Blade उसे मारने जाता है तो frost एक छोटी सी बच्ची को एक बस के आगे फेंक देता है।
तभी Blade frost को न पकड़कर उस बच्ची को बचाता है। उसके बाद whistler और karen को Blade के लिए क्योर बनाते हुए दिखाया जाता है। तभी उन्हें पता चलता है कि frost वहां अपने आदमियों के साथ आ चुका है और वो karen को पकड़ लेता है और whistler को मारता है और Quinn के हवाले कर कर वहां से चला जाता है। तभी जब Blade वहां आता है तो देखता है कि सारा सामान बिखरा पड़ा है और whistler घायल है। और जब उसके पास Blade जाता है तो whistler उसे एक गन मांगता है क्योंकि वो वैम्पायर नहीं बनना चाहता है और Blade को frost के पास जाने से मना करता है क्योंकि frost Blade के ब्लड को यूज करके गॉड ऑफ वैम्पायर बनना चाहता है। और ये बात उसे एक टेप में देखने को भी मिलता है जो frost ने Blade के वहाँ छोड़ा होता है, और ये भी कि karen उसके पास है, आके उसे बचा ले। उसके बाद Blade को फाइट के लिए तैयारी करते दिखाया जाता है और तैयारी पूरी होने के बाद वो एक प्लांट की पूजा करता है और उसके बाद उसे काट देता है। तभी सीन शिफ्ट होकर karen को frost के साथ दिखाया जाता है जहां frost उसे वैम्पायर में बदलने का ऑफर देता है, पर karen मना कर देती है। तभी frost का आदमी आके कहता है एक घुसपैठिया देखा गया है। तभी frost कहता है उसे जिंदा पकड़ना है। उसके बाद उसके आदमी को अपने वेपन के साथ आते हुए दिखाया जाता है जहां Blade अपनी बाइक से आता है और सबको अपनी गन से मारना स्टार्ट करता है और रास्ते में बहुत सारे frost के आदमियों को मारने के बाद जब frost के रूम में पहुंचता है तो देखता है कि वहां कोई नहीं है और वो कंप्यूटर ट्रांसलेट किए लैंग्वेज को प्रोसेस कर कुछ वीडियो दिखा रहा होता है। तभी Blade को उसकी मोम दिखती है वेनेसा, जिसे Blade मरा हुआ समझता था आज तक। और जब उसे Blade देख रहा होता है तभी frost पीछे से आके उसे एक इलेक्ट्रिक शॉक देके पकड़ लेता है और तभी Blade को पता चलता है वेनेसा को जिसने काटा था वो और कोई नहीं, वो frost था। और अब उसकी माँ frost के साथ रहती है वैम्पायर बनने के बाद। उसके बाद Blade और karen को एक कंटेनर में बंद कर वो लेके जा रहे होते हैं और वो जगह पे उन्हें उतारते हैं जहां Blade की मदद से frost गॉड ऑफ वैम्पायर बनेगा, जहां frost ने वैम्पायर जाति के प्योर ब्लड वाले बारह साइन वाले वैम्पायर को लेके आता है और उसके बाद Blade और उन सबको अपने अपने जगह पे भेज देता है और karen को वो ले जाके एक होल में डाल देता है। और जब karen उसमें गिरती है तो उसे वहाँ उसका साथी डॉक्टर दिखता है जिसे Quinn ने हॉस्पिटल में बाइट किया था, पर karen उसे मारकर वहाँ से एक बोन के सहारे ऊपर चढ़ जाती है। दूसरी ओर वेनेसा Blade को तैयार कर रही होती है उस प्रोसेस के लिए और उसे एक स्टोन वाले खड़े ताबूत में डाल के बंद कर देती है और तभी Blade के हाथ से ब्लड गिरना चालू हो जाता है। और दूसरी ओर मर्क्यूरी उन बारह आदमियों को एक एक सिंबल के पीछे खड़ा कर देती है। उसके बाद Blade का ब्लड जब धीरे धीरे आगे बढ़कर वहां बने रास्ते से आता है, ये देख frost खुश होता है और एक एलिवेटर को ऊपर करने के लिए कहता है। उसके बाद karen को आके Blade को आजाद करते हुए दिखाया जाता है, पर Blade का बहुत सारा ब्लड गिर जाने के कारण वो सही हालत में नहीं रहता है। तभी karen उसे अपना ब्लड पीने को कहती है और जब तक वो Blade वाला ब्लड जब उन बारह लोगों के ऊपर गिरता है तभी लाइटनिंग होती है और सारे सिंबल वाले चमक उठते हैं और सारे बारह वैम्पायर की बॉडी से उनकी आत्मा निकल कर उड़ने लगती है और frost को छू के निकलने लगती है।
दूसरी ओर Blade karen का ब्लड पी रहा होता है, तभी karen कहती है रुकना मत। और जब Blade अपना पूरा स्ट्रेंथ में आ जाता है तभी वेनेसा वहाँ आती है और उस पर अटैक करती है। तभी दूसरी ओर उन सब बारह लोगों की आत्मा frost के अंदर घुस जाती है और उसकी आंखें लाल हो जाती है। और जब तक Blade भी karen को मार देता है और अपने जैकेट पहनकर ऊपर से जंप करता है और frost के लोगों को मारते हुए आगे बढ़ता है। तभी karen का मर्क्यूरी से भी सामना होते हुए दिखाया जाता है, जहां वो उसे whistler के दिए लिक्विड से मार देती है। उसके बाद Blade और frost में आमना सामना होता है, जहां दोनों में कटाना से लड़ाई होती है। पर जब Blade frost को अपने कटाना से काटता है तो वो फिर जुड़ जाता है और ये देख Blade शॉक रहता है और फिर से लड़ाई स्टार्ट होती है, जहां frost ब्लड के ऊपर भारी पड़ रहा होता है। तभी Blade की नजर उसके एक इंजेक्शन पे पड़ती है जो उसने उसके लिए लाया होता है। वो उसे अपने कटाना की मदद से लेता है और एक एक कर सारे frost को लगा देता है और तभी वो रिएक्शन कर frost को एक बलून की तरह फोड़ देता है। उसके बाद Blade karen के साथ बाहर आता है उस जगह से और karen से कहता है अपना ध्यान रखना। और जब karen कहती है उसकी मदद करने के लिए, तब Blade कहता है अगर मदद करनी है तो अच्छा क्योर मेरे लिए बनाओ। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और मॉस्को रशिया का सीन दिखाया जाता है, जहां कुछ वैम्पायर मिलते हैं। तभी Blade वहां आता है और MOVIE का द एंड हो जाता है।